आ घोर कल्यूग मा एक मात्र वस्तु एवी छे जे परम सत्य छे औने ते छे कोई व्यक्तिनी भगवान प्रत्तिनी आस्था कि जेमा कदी कमी नथी होती औने जेमा कदी कोई पाप नथी होतु आपने वस्तु जानिये छे कि जे चीरन जीवी छे तेतो कल्यूग मापण अत्यारे प्रुत्वी पर क्याक ने क्या खयाच छे परन्तु शू आप ए वात मांचो के भगवान शिव जे देवोना देव छे महादेव छे ते पोतानी परम इच्छाने अही प्रुत्वी पर कोईने स्वप्नमा आवीने कहे छे अने ए इच्छाने वश्त थाई एमनुए केवू स्थान एवू धाम निर्मान पामे छे जेना मांटे एवू केहवाय छे कि आ सदा शिव नी आगिना थीज बनेलू धाम छे आगरे कैव छे स्थान रहसी लोक मा आजे तेज स्थान नी करवी छे पड़ताल अने जालवू छे के शा माटे आ स्थान ने कहवाई छे सदा शिवनी आगना थी बनेलू स्थान शिव शंकर, जुद्र, महाकाल, महादेव, जे कोई नाम थी तमे तेमने संबोध हो सदा शिवनी कुरूपा तेमना भक्तने सदेव मरती रहे छे प्रुत्वी, अगनी, जल, वायू, आकाश, पंच महभूत, ए पंच महभूत जेना वगर मानव जीवन अश्रक्य छे अपने बधा जानिये छे के संसार नी रचना ब्रह्मा जीय करी छे तेना संचालन नी जवाबदारी श्रीहरी विष्णूने अपाई छे अने संहार नी जवाबदारी देवादि देव महदेव परशे येवू कहवाचे के ज्या सुधी महदेव क्रोधित नथी थता त्या सुधी आश्रुस्टीनों संचालन श्रीहरी करता रहशे पन जारे देवादि देव महदेव क्रोधित थशे इले पोतानी त्रीजी आँख खोली ने एक ज़क्षण मां आखी स्रुस्ठी नो ते विनाश करी देशे पन देवादी देवने क्रोधित न करवा माटे स्वयम अन्य देवो पन देवादी देव महादेवने प्रसन राखवान उपदेश आ संसार ने आपता रहा छे देवादी देवने बिलिपत्र चढ़ावू तेमना माटे व्रत उपवास करवा अन्य तेमने दिव्यल द्रव्यो नो अभिशेक देवादी देवने अभिशेक करवा थी सदाशिव रीजेला रहे छे ते भक्तों पर पोतानी क्रूपा वर्सावता रहे छे पन शू धाए जो तेमनो नित्य अभिशेक करवा मन आवे शू धाए जो देवादी देव महादेव क्रोधित थाई जाए तो थाई जाए सुरुस्ठी नो सर्वनाश एधाम जेना कण कण मा श्यव छे एधाम जे डगले ने पगले शिवत्वनो एहसास थाई चे तेवा श्यव धाम मा चे आजे रहस्य लोकनी टीम नो पड़ाव एधाम के जा जवाथी जे सव सुखोनी थाई जाई चे प्राप्ती एधाम जे सव दुखोनो थाई चे सन्हार अहीं दर्शिन करवा आवता लोकों ने आ स्थान अती पवित्र अने चमतकारी लागे छे तेरे आ स्थान अटलू चमतकारी केम छे अने आ स्थान माटे कहवा थी वातो के स्वयम सदा शिव ना कहवा थी आस्थाननों निर्मान थेऊँ छे, तेमा तत्या केटलू छे ते जानवा माटे आजे रहस्त्य लोकनी टीम अहीं पहुंची छे जानी शुए तमाम हकिकत, जानी शुए तमाम वातों जिया मंदिर माटे कहवाई छे शिवजी ये कहुँँ, मने प्रिय चे थड़को आम तो देश दुनिया माँ देवाधिदेव महादेवना असंख्य मंदिरों आवेला छे सव भक्तो ते मंदिर माँ नत मस्तक पण थाई छे पण वलसाडना अब्रामा खाते आवेल आ मंदिर माँ स्वयम शिवजी नी आगना थी मंदिर मां छट बनावा मन थी आवी ये वो केम केहवाई छे आ मंदिर सदाशिवनी आगनाथी बनियू छे तो तेना जवाब आ मंदिर नी बनावट्थी जानवा मले छे ये वस्तूनी उच्छुकता मां के आखरे ये वो मंदिर कैरीत होई शके कि जमा कोई छट नथी आने जो ये छट नथी तो शू तेने न बनावा पाछन नो कोई कारण छे आने कारण शू ए होई शके के भगवान शिव नी आगना थी ज ए मंदिर नी छट नथी बनती आम तो ये वस्तु मानेय मां आवे ये वी नथी परन्तु जयारे अमें अहीं अब्रामा खाते आवे आ Ale ये मंदिर नी बाहर, मंदिर परिसर में जारेया में उभाची है, तेरे वस्तु देखाई तो रही से, क्या मंदिर ने छट न थी, पन्छु आ मंदिर कोई इंटेंशिन साथे ज न बनावा मां आवियू होई, तीवू पन होई शके, काना कि तेरे आप जोई रहे आचो ये मं मंदिर मां दर्शन करवा माटे आवे चै, और साथे वू माने चै कि आ जे देव स्थान चै, आ जे शिवालाई चै, ते आती जागरुत चै, कारण के भगवान शिव पोते आ मंदिर मां पोतानी इच्छा व्यक्त करी चुक्या चै, और कदाच इटला मांटे ज दूर दूर ती लोकों अहीं दर्शन करवा माटे आवता होई चै, आने बोतानी इच्छा जे चै, ते भगवान ने व्यक्त करता होई चै, आ एक अनोखु मंदिर चै, एवु चक्कस पने आपने मानिये चै, हजी अमें मंदिर परिस्तर माँ चै, अंदर जी ने तमाम वस्तों नी पर् मंदिर नी चत, शिवजी ना शिवलिंग नो पन आकार चे अनोखु, आ मंदिर ना प्रवेश्द्वार माँ प्रवेश्तानी साथेज तेनी भव्यतानों एहसास भक्तों करे चै, विशाल प्रवेश्द्वार पार करी ने भक्तों तड़केश्विर महादेवना दर्शन न जाई चे, अने धन्यतानी लागणी अनुभवे चे, मंदिर परिसर माँ प्रवेश्दानी साथेज भक्तों ने शिवजी नी आभा वर्तावा लागे चे, मंदिर माँ आकर्शननु केंद्र चे, भगवान शिवनु एलिंग, सामनी दिते कोईपण शिवालाय माँ स्थापित होई, ते उभी अवस्थामा जोवा मडे चे, परन्तो आ मंदिर माँ शिवलिंग सूतेली अवस्थामा चे, अने देवाधी देवनु आनोखु स्वरूप भक्तों ने आकर्श नारुभासित थाई चे, महादेवनु मनमोहक स्वरूप, महादेवने जोईये चे तड़को, बिराजे चे, छत वगर, सूतेली अवस्थामा चे अहीं शिवलिंग। परन्तु आ मंदिर मा, आ स्थान मा, एक विशेश प्रक्रूती, विशेश आक्रूती जे चे, ते भगवान शिवनी अहीं जोऊआ माले चे, अहीं भगवान शिव सूतेला स्वरूप मा, दर्शन आपे चे, अहीं समाधी वाला शिव पन, आ स्थान ने कहवा मा आवे चे, क पूज निये चे, मोटी संख्यामा लोकों अहीं आवे चे, दर्शन खरवा माटे अने तेने पूजे चे, परन्तु आ आकृती जे आप जोई रहाचो ते साव अलग छे, कराना के लिंग स्वरूपे जारे आपने निराकार स्वरूपे भगवान शिव ने जे अलग-अलग मं अने आश्वरूप कईक अलगर छे, आउप्रान्त आ स्थानी विशेष्टा ए आ मंदिर नी ए च्छत छे, जे चैज नहीं, मंदिर माटे एवु कहवा माँ आवे चे कि आ मंदिर माँ च्छत रहती ज नथी, अने भगवान शिव ने पोते तड़को पसंद छे, इतला माट अने भगवान शिव नी आगना थी, आ मंदिर माँ च्छत बनी नथी रही, अहीं च्छत बनावाना घणा प्रयासो खरवामा आवे आ परन्तू, आ च्छत जे चे ते नथी बनती, रहती ज नथी, अने भगवान शिव नी आगना थी, आ मंदिर माँ हवे च्छत मांडी जवालवाम आवेचे कदाच आ भारत देश मा एक मात्रेवू मंदिर छे के जह आ प्रकाने विशेश ज़ेश ताजे जवा मढ़ेशे जैने जोवा माटे दूर दूर थी भक्तो आ मंदिर मा आवेशे अने रहस्य थी भरपूर आ स्थान ना दर्शन करी भगवान शिव ना आशिरवाद मेड़ेशे देवाधिदेव महादेवने आकार अने निराकार एम बन्ने स्वरूपों मा पूझवा मा आवेशे मूर्ती स्वरूपे तेमना आकार स्वरूपने पूझाई छे जरे लिंग स्वरूपे तेमनू निराकार रूप पूझाई छे भक्तो बन्ने स्वरूपी तेमनी पूजा करे छे अने देवाधी देवना अब बन्ने स्वरूप पोताना असीम आशिर्वाद भक्तों ने आपे छे पड़ा मंदिर मां आवू केम छे शा माटे तडकेश्विर महादेयो मंदिर मां शिवलिंग नो आकार अलग छे भक्तो अहीं शिवजी ना दर्शिन करवा माटे आवे छे अने साथे आशिर्वाद मिलावा माटे आवे छे परन्तू आस थान तेरे जेवू छे वर्षो पहला आवू नो आतू लोक माने ता एवी छे अने लोको एव माने छे के भगवान शिव आ अवस्थामा अहिया छे तेना कारणे ज अहिना लोको सुखियन संपन न चे परन्तू जारे मंदिर नो निर्मान थे रहे वो अतू ने जारे स्वयमभू अहिती शिव जी प्रगटे आता तेरे आ स्थान आप अजे शिवलिंग छे तेने मात्र पत्थर गणी ने कितला कर लोको एए तेने क्षती पहुंचारवान प्रहतन करियो। तो अने वुपन मानवाम आवेचे कि किट्लिक जग्याई आप पत्थर जेछे आ जे शिवलिंग जेछे ते ख्षति ग्रस्त जोई पन रहाचो। किश्वर महादेव प्रत्य आस्था धरावेचे आने लोको दर्शन करी धन्यतानी अनुभूती करेचे। एक दिवस गोवाले जोयू कि तेनी गाई दूद खुबज ओछू आपी रही छे। गोवाले आश्चिर्य साधे गाई पर नजर राखवानू शरू करिऊ। किश्वर महादेव प्रत्य अनुभूती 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 करेचे। पशी थोड़ा टाइम पशी पत्राणू मंदीर बनाविय। तो आजू बाजू ना जे मकान हता एमज रही गया। आनुछततु ते वन्टोर मा उड़ी गेव। एक जन्न सीव जी आदेश करेओ कि मुँ तड़केश्वर मा देवशू मारे बारे मास तरको जुए वर्षाज जुए ठंडी जुए तो संकर भगवानी आगन्या थी आपने ओगनिसो बाणो मा नव मंदिर बनाविऊ एना उपर 22 पुटनो व्यास राखेलो छे बपोना टाइम आवो तो भगवान उपर सिधो तरको तमन जुआ मले एल्ले आनुआम तड़केश्वर मा देवशे खरेखर कल्यूग ना आ समय मा आवात मान्या मा आवे एवी नथी पणाच तो छे शिवजी नू साक्षाँ चमतकार शिवजी नू ए चमतकार जेने वज तही मोटी संख्या मा लोको अहीं दर्शने आवे चे अने हर हर महादेव नो नित्य जाब करे चे पोताना आराध्य देवना नियत स्थाने जई एकाग्र मने एक ध्याने पोताना इस्ट देवने भजवानु स्थळ इटले मंदिर मंदिर मा मले चे सकारात्मक वातावरन घंट नो नाद इस्ट देवना नामनो गुंजारव अने समक्ष पोता ना एस्टर देवनी मोर्ती समक्ष भारत मां पोतां आस्टर देवों ना मंदिरों प्रत्ये करोडो लोकोंनी अपार श्रद्धा रहेली छे पोदानी मननी मनो कामना रदैनी दरेक महेच्छा आपने देवी देवताओं ने कहता एक अपार सुखनी लागणी अनुभवता होईये छे अने आ मंदिरे दर्शने आवता भक्तो मंदिर मां दर्शन करी शू लागणी अनुभवे छे ती पड़ सांपलो आ वर्शो पूराणी विवाद छे के आ सिवलिंग एक भक्तने सपना मा आवियोतू अने त्यारे एमने केवा मा आवियोतू के हुँ आ जग्या है छो अने शूतेली अवस्तामा छो तमे मने अहीं ती उचकी ने आगर लई जाओ अने मारू स्थापन करो आने ए स्थापन करता भग्वान आजे भी सूतेली अवस्तामा हवा चतापन हज्रा हजूर जाकता भग्वान छे। जिना द्वारा तडकेश्वर महादेवन तडको ठंडी अने वर्साद प्राप्त थतो रहे शे। शिवलिंग जे शिवालायो नो प्राण कहवाई चे। आ प्राण अहीं विसस्ट द्रश्यमान थाई चे। आ मंदिर मां शिवलिंग नी अन्य एक विशेशता एपन छे क्या शिवलिंग भर्ष मत्रण वार रंग बदले चे। शिवजीना आ अनोखा स्वरूप नोज आ प्रभाव चे। कहीं आ नार तमाम भक्तों ने मन नी शान्ती मडी रहे शे। आ उप्रान ता मंदिर नी बाजुमाज आवे ली चे ते नदी के जाथि आ मंदिर मां स्थापित शिवलिंग ने लाबवा मावियोत। वाकी नदी मां बिराजमान हता सदार्शिव। चे मंदिर हाल तड़केश्व। महादेव आवे लूँ चे त्या ए शिवलिंग पूतानी जाते ज भारे थे गयो अने त्या ज स्थापित थे गयो ने त्यार थी ज अने को वर्षो थी पौरानिक ता थी अहीं सदाशिव नी जे पूजा आर्चना चे ते करवा मा आवे चे यहले आ ए मुख्य स्थान चे के जा तड़केश्व। महादेव स्वयम्भू प्रगट्या था शिव स्तत्य चे शिव सुन्दर चे शिव शास्वत चे संसार ना कण कण्म वसे चे शिव। जिव स्रूस्टी जेना कारणी हया चे ते कारण चे शिव। देवो ना देव महादेव जेने समस्त देवी देवताव पण नत मस्तक थाई चे अती आधुनिक थती जती आजनी आधुनिया माँ चमतकार जिवू कशूँज रहू न थी बरेक वस्तुओ जे आपने नरी आखे जोई रहा चिये जे आपनी आसपास थाई रही चे ते केम थाई रही चे तेना प्रमाण आपने विज्ञान चकस पणे आपे चे पणा स्थान जे स्थाननी वादा जे रहस्य लोक मा करी ते स्थान पोता नामाज एक अनोखु रहस्य धरावे चे जेनो जवाब विज्ञान पासे पण मती अने लोकोंनी अतूट आस्था अने श्रद्धा आस्थान साथे जोडाईली चे जा स्थान ने बनावे चे, अति पावन अने अति पवित्र राज्य माय भी अनेक जग्या होश है अनेक इवा स्थान चे के जैने विशे संभंपरटा जैने जोता है आपने मुँद लागे के आधभुट चे और विस्मर्णिय चे अकलपनिय चे अने आ स्थान ते मानूंज एक स्थान शभी रहस्यलों कारिक्रम अपने गमेशे शाध्या किया आधा सब्ता है एक नवास्थान साथे ने रहस्यम वाद साथे परीएक वाराजर तेशुरें प्यास्तु रजा आपशो नमस्कार